ना खरीदना है ना बेचना है और ना बनाना है तो बिजनेस ऐसा रहने वाला है जिसका भविशे रहने वाला है इस तरह कि यदि आप दोस्तों दस बेटरीय लगाते हैं तो आप महीने के 25-30,000 रुपे कमा सकते हैं और दोस्तों बिजनेस इतना अच्छा है कि यदि आपके पास एक कस्टमर आता है तो आपका रिपीटिट कस्टमर होगा मतलब डिमांड इतनी ज्यादा बढ़ने लगेगी आपका बिजनस बढ़ने लगेगा तो जैसी आपका बिजनस बढ़ने लगेगा आपको और बेटरी की रिक्वार्मेंट होगी तो जैसी आपकी बेटरी की र सक्टी है पहली माइन बहुत बड़ी कंपनी होने जारी है जिसका जो नाम है दोस्तों बेटरी समार्ट इस तरह का आप भी आउट लेट खुछ सकते हैं दोस्तों बहुत ही डिफ्रेंट विश्नेस होने वाला है और बहुत ही मतलब कहला धमाकेदर सेह को कैसा लगेगा आपको तो दोस्तो जहां पर प्रोल्म होती है वहीं पर सोलूशन होता है और उसी इक आप बिजनस गेलाता है तो दोस्तों जैसा की आप देख सकते हैं यहाँ पर इसी तरह से हमेशा फुटपॉल रहता है और आप भी अपने एरिया में अपना इस्टेशन लगा के वह भी जो फुटफॉल आप कर सकते हैं तो चलिए किसी एक से हम जानकारी ले ले लेते हैं कि जो इनके कस्टमर से वह सेटिजफाइड हैं बैटरी स्मार्ट के साथ जुड़के बैटरी स्मार्ट से कितना टाइम होगा आपको जुड़े होगा मुझे आट-नो मेन हो गये आट-नो मेन हो गये तो आपका कुछ इंकम में फर्क पड़ा है पहले जिसे आप काम करते थे तब आपकी क्या इंकम थी और आप क्या इंकम है पहले 780 शो का पाम होता था अब 1-2 गन्टे लग जाता है या फिर हात वात हात काम हो जाता है पांच मिनियट में मिल जाती बेटरी पांच इस पांच मिनियट अच्छा बजलनी होती है किसी तरह की और दिक्कत कोई परिशानी नहीं है विचोब आप मतलब हाँ आप सारे लोग बेटरी ही स्वाइप कुरवाने आए हाँ जी बहुत अच्छा लगा आप लोगुचे मिल कि दरसल मेरा था अलेट ट्रांस्पोर्ट का काम साथ-साथ मेरी दूची बैटरी की तरफ बैटरी स्मार्ट से तो मैं इसलिए जुड़ा जो मुझे लग रहा था कि आने वाले बाविश में ये लीथियम जो बैटरी चलेगी क्योंकि इसके शिवाज और ऑप्चन ही नहीं है एप के तुरू सारा काव होता आपको केबल यह है पुमली चलानी है मेरे पास बैटरी का अवेलबल है ये स्मार्ट का मेरे को बहुत अच्छा बाईए और कमेंट कीजिए तो सर सबसे पहले आप अपने बारें बताईए और आपके कंपनी का नहीं बताईए प्लीज मेरा नाम अनुज है और मैं बैटरी स्मार्ट का रिपरेजेंटिटीव हूं तो सर आपकी कंपनी ने क्या सोच के इस कॉंसेप्ट को रेडि किया पावजूद भी कुछ चैलेंजिस हैं जो एवी के वो ड्राइव करने वालों के सामने हैं जिसकी वजह से वह आज भी एडोप्ट करने से हिचकिचा रहे हैं जैसे कि एक बहुत बड़ा चैलेंज है एवी के केस में कि पहला जो होता है कि बैटरी जो है वो डिशार्ज हो तो उसके बाद क्या होगा दूसरा कितने किलोमेटर तक चलेगी तीसरा यह होगा कि चार्जिंग में टाइम ज्यादा लगता है और चोथा हो जाता है कि आपका जो बैटरी रिप्लेस्मेंट का कोश्ट होता है वो बहुत हाई होता है जिसके आराउंड यह जो चार बैटरी अगर खातम हो जाती है तो इसमें बिजनेस हमारा रुप जाता है तो उसका सोलूशन के लिए आपके पास जो यह नेटर के वी तो मुलब कितने आपके साथ पार्टनर लोग जुड़ गए होगे तो अगर मैं दिल्ली एंसियार की बात करूं तो हमारे पास दिल्ल पीटनी करना द्रारे जासिकली जो ट्राइवर होते है उब wondering नहीं करनी होथा है उसको सिर्फ अपनी सेंज करनी हो चार्जी नहीं करनी होती है जिसमें कई हारे नहीं चांप होा जक्टाइट मुझा हमेर्ग Хотि ब्राइवर के साथ रहिए नहीं कि ballet Glok जो आज तक मेरे साथ नहीं जुड़ा मेरे network पे नहीं आया है उस case में अगर वो बैटरी जो ज्यादधर cases में acid-base battery वो लोग यूज करते हैं acid-base battery की problems कुछ होती है जैसे कि प्रोब्लम हो गई कि उनका weight बहुत जादा होता है दूसरा अगर weight की बात करूँ तो उनका 100 से 120 किलो तक का वजन होता है दूसरा उनके साथ एक प्रोब्लम होते हैं क्योंकि वह acid-base है उसकी वज़े से जो इरिक्षा की जो नीचे की चादर होती है जिसको हम साधानद भासामी चादर बोलते हैं एसीड के वज़े से कई बार वो गलने लगती है जिसकी वज़े से इरिक्षा ड्राइवर का maintenance का खर्चा मंतली बेसिस पे increase होने लगता है दूसरा होता है mileage का क्योंकि weight increase हो चुका है तो इरिक्षा का mileage अगर 50-60 km होना था तो तीस से 35 km तक ही रह जाता है इसके अलावा जो charging का टाइम है acid-base battery का वो करीबन 5-6 गंटे होता है जिसमें कि आपकी electricity का भी consumption जादा है और आपका waiting time भी बहुँ जाद हो जाता है इन चीजों का solution हम यह लेका है कि सबसे पहले हम lithium-ion battery यूज करते हैं जिसको सबसे बड़ा फायदा ही होता है एक तो वो हलकी होती है इसकी वज़े से mileage और performance इरिक्षा की दोनों अच्छी होती है इसके साथ साथ जो एक charging का जो इशू था तो हमारी जो charging battery को चार्ज करने में चार्ज बैटरी देगा महां से चार्ज बैटरी उठाएगा जिसकी प्रोसेस में मुस्किल से दो से तीन मिनट लगता है तो आपके साथ कौन-कौन लोग जुड सकते हैं काम करने के लिए उसके लिए वर्किंग एरिया कितना चाहिए और किस-किस जगर पर इस काम को किया जो बी कोई इन्सान प्ला इक पैसिव इंक कम चाहता है या एक एक्टिव इंकम चाहता है नहीं इनकम चाहता है जिससे कि वह अच्छा रिटरण पात सके वह हु आरत जूड सकता है वह कोई भी सकता है वह एक एक रिक्षा चलाने वाला भु इसको वह इंवेश्ट करके कुछ नया बिजनस चालू करना चाहता है जिसमें उसको इवन एक्टिवली नहीं होना वह तो भी जूड सकता है तो यह जो हमारा सिस्टम है जैसे के आपने बदा के एडवांस टेक्नोटिक साथ ले सब्सक्राइब पूरा जो आपके साथ हमारे हम दो तरीके से पार्टनर को अपने साथ जोड़ते हैं कुछ केसिस में ऐसा होता है कि पार्टनर आया वह कहता है कि मुझे आपके साथ जूड़ना है तो उसमें कई बार कुछ हमारे पार्टनर के पास ओलड़ी उनके पास शोप्स होती है कुछ पार्टनर के पास ज प्रोफेशनल होगे, उनके पास कैपिटल है, तो वो हमसे कॉंटेक्ट करते हैं, उसके बाद वो कहते हैं कि मैं इतना पैसे इन्वेस्ट करने के लिए तयार हूँ, आप मुझे रेडिली एवेलेबल इस्टेशन दे दीजे, तो उसके इसमें क्या होता है कि हम खुद से रिय से पचास बैटरीज का रेडिली एवेलेबल इस्टेशन विद गूड ओपरेडिट रिवेन्यू को टेक ओवर करना चाता है, तो उस केस में पार्टनर को आठ से बारा लाग तक इन्वेस्टमेंट करना होता है, जिसमें हम पार्टनर को सब कुछ सेट अप करके देते हैं, तो इतना अमांट इन्वेस्ट करने के बाद पार्टनर मंतली बेसिस पर कितना कमा सकता है और उसका मंतली टोटल प्रोफित कितना हुगा, मैं देख पा रहा हूं कि आपकी बैटरी के उपर बारकौड वगाँरा भी लगा हुआ है, आपके पास अप्लेट की है, और भी ब यो ये, चार्ज बैतरी लिए यह लूता है कि आपने बेटरी बैतरी के घरार है, जिसको स्कैन करके मेरा जो इस्टेशन चलाने वाला ओपरेटर है उसको स्कैन करता है जिससे हमें यह पतर चल जाता है कि यह इस रिक्षा ड्राइवर ने हमें यह वाली बैटरी हैंड ओवर किया है और जब वह जो बैटरी वह उसको दे रहा है उसका भी एक यूनिक क्यू आ है www.batterysmart.in उस पे जाकर के एक हमारे फोम है जिसका लिंक मैं आपके साथ शेयर करते हूंगा उसमें जाकर के अपनी बेसिक डिटेल्स जैसे कि आपका नाम आपका मुबाइल नंबर आपका एड्रेस कौन सा है जहां पर इस्टेशन खोलना चाहते हैं और इसके साथ कि आपक बिजनेस स्कलास में थैंक्स पर वचिंग हर बार की तरह जै हिंद और जै भारत